गुजरात का वडोदरा शहर जो जाना ही जाता है महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ के नाम से। वडोदरा शहर को महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ ने बहुत सारी भेंट दी है और उसमें सबसे उम्दा और बड़ी भेंट जो वडोदरा को मिली है वो है महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ यूनिवर्सिटी, जहां अब तक इन इतने सालों में हजारों लाखों करोड़ों स्टूडेंट्स अलग-अलग फैकल्टी में पढ़कर एक नया-नया मकाम हासिल कर चुके हैं। महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ यूनिवर्सिटी की faculty of family and community science जो हमेशा ही अलग-अलग प्रोजेक्ट पर बच्चों को अलग-अलग तरीके का ज्ञान देती हैं, अलग-अलग रिसर्च होते हैं, अलग-अलग असेसमेंट होते हैं। और आज फिर एक बार आ, हम आपको ऐसे ही एक असेसमेंट से रूबरू कराने वाले हैं जहां महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ यूनिवर्सिटी की एक वर्चुअल टूर तैयार की गई और उसे अब एमएस यूनिवर्सिटी को कॉपीराइट भी मिला है। यानी वडोदरा शहर की एमएस यूनिवर्सिटी की पहचान वैसे ही देश विदेश में कायम है, लेकिन वर्चुअल टूर पर जो कॉपीराइट मिला है वो आखिरकार कितना मायने रखता है और किस तरह ये पूरा प्रोसेस हुआ, ये जानने के लिए फिर एक बार मैं फैकल्टी पहुंची हुई हूं और फैकल्टी के एफसीआरएम डिपार्टमेंट के assistant professor doctor Urvashi Mishra हमारे साथ और साथ ही स्टूडेंट निधि शर्मा हमारे साथ है, जिन्होंने ये पूरा असेसमेंट किया और क्या था उनका पूरा प्रोसेस ये आ, सबसे पहले मैं उर्वशी मैम से पूछूंगी कि आखिरकार ये प्रोजेक्ट होता क्या है और किस तरह ये बच्चों को करवाया जाता है। वडोदरा की एमएस यूनिवर्सिटी को एक अनोखी पहचान जो दिलाई गई है उसके बारे में उर्वशी मैम से पूछूंगी। मैम, ये क्या होता है पूरा प्रोसेस और किस तरह ये स्टूडेंट का असेसमेंट होता है?
बेसिकली ये जो वर्चुअल टूर हमने जो डेवलप किया है, जिसका हमको कॉपीराइट मिला है, that is a part of a dissertation work done for the MSc. जो मेरी एक स्टूडेंट एमएससी कर रही थी, उसने ये पूरा वर्चुअल टूर अपने डेजर्टेशन के फुलफिलमेंट के लिए उसने किया था और जिसके अंदर हम लोगों ने महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ थ्री द्वारा जितने भी एजुकेशनल हब हैं उसमें से छः एजुकेशनल हब जो सेंट्रल वडोदरा में सिचुएटेड हैं, उन छः ये जो एजुकेशनल हब है और एजुकेशनल बिल्डिंग्स हैं, उनके ऊपर हमने पूरा ये वर्चुअल टूर डेवलप किया है।
तो ये जो वर्चुअल टूर तैयार किया गया वो कैसे तैयार किया, वो जरूर मैं मैम से जानना चाहूंगी। मैम, वर्चुअल टूर कैसे तैयार किया गया और ये कब तैयार हुआ और कब आपको कॉपीराइट मिला, ये कैसा पूरा प्रोसेस रहा?
आ, ये जो है ये डेजर्टेशन वर्क हुआ है 2000 21 में। और जो वर्चुअल टूर डेवलप किया है उसकी एक पूरी मेथडोलॉजी फॉलो की गई है। और जिस मेथडोलॉजी में जो सबसे पहले तो हम लोगों ने ये जो छह बिल्डिंग्स हैं, हेरिटेज बिल्डिंग्स हैं, जिसकी उम्र जो है वो 80 इयर्स के अबाव है, ऑलमोस्ट 100 इयर्स के अबाव है, तो इन सारे बिल्डिंग्स का हम लोगों ने पहले लिटरेचर से, जैसे कि आप लाइब्रेरी में जाकर के इसके लिटरेचर के बारे में पढ़ा, हिस्ट्री डिपार्टमेंट में हो गया, या जैसे हमारी जो भी लाइब्रेरीज हैं, वडोदरा में लाइब्रेरी है, वर्चुअली ऑनलाइन जो चीज़ें अवेलेबल है, उसमें से सारा सबसे पहले हम लोगों ने डेटा कलेक्ट किया, जिसको बोलेंगे रिव्यू ऑफ लिटरेचर। और उस रिव्यू ऑफ लिटरेचर से हम लोगों ने पूरा नैरेशन, जिसको बोलेंगे कि हमने एक स्टोरी डेवलप करी, और उसकी जो ऑथेंटिसिटी है वो भी हमने फिर क्रॉस चेक कराई है कि ये जो हम इंफॉर्मेशन दे रहे हैं क्या वो सही है या नहीं। तो इसका जो प्रोसेस है उसमें जो भी ये छह बिल्डिंग्स है उसकी पूरी एक हिस्ट्री तैयार करके हमने सबसे पहले इसको ऑथेंटिकेट कराया। उस ऑथेंटिकेशन के बाद इस हिस्ट्री को हमने नैरेशन के फॉर्म में हमने पूरी स्टोरी राइटिंग करी है, और उस स्टोरी राइटिंग करने के बाद हमने उसको डबिंग करवाया है। साथ ही में ये जो छह बिल्डिंग्स हैं उनके हर एक आप रूम्स में जाएंगे तो वहां पर हमने जो पैनोरामिक जो फोटोग्राफी होती है वो करवा करके 360 डिग्री पे पूरी एक वर्चुअल टूर हम लोगों ने तैयार करी सभी छह बिल्डिंग्स की। और फिर वो फोटोग्राफ का जो है स्टिचिंग, जिसको हम नैरेशन के साथ जोड़ते हैं, जिसको हम मिक्सिंग करते हैं, तो वो हम लोगों ने इसमें किया है। एंड then ये पूरी जो सिक्स बिल्डिंग्स की जो वर्चुअल टूर है वो हमारी डेवलप हुई है। और इसमें ऑलमोस्ट हमारा छः महीना लग गया, बिकॉज सबसे पहली बात जो इम्पोर्टेंट यहाँ पर मेन चीज़ है, टेक्निकल चीज़ें तो हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा बात है ऑथेंटिसिटी की, कि जो इन्फॉर्मेशन हम लोग दे रहे हैं तो उस हिस्ट्री, वो सबसे पहले तो उसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर कौन सा था उसके बारे में बताया गया है, फिर उसके जो आर्किटेक्चरल जो चीज़ें हैं उसके बारे में बताया गया है, और उसमें क्या क्या अभी कौन कौन से रूम्स हैं और किस तरह से उसका काम होता था हिस्ट्री में, कब इसको लॉन्च किया गया, उन सारी चीज़ों के बारे में हमने इसमें बात करी है। तो इस तरह से पूरा ये वर्चुअल टूर डेवलप हुआ है।
वर्चुअल टूर जो डेवलप हुआ है उससे अब कॉपीराइट भी मिला है, यानी कि एक एक पड़ाव जो है वो पार कर लिया है। और ऐसे में स्टूडेंट जो है जिन्होंने ये पूरा डिसर्टेशन तैयार किया है, निधि शर्मा, वो भी हमारे साथ है। उनसे हम जानेंगे कि आखिरकार ये पूरा प्रोसेस जो था उनके लिए कितना दिलचस्प रहा। निधि, ये जो पूरा डिसर्टेशन आपने बनाया, सबमिट किया, कैसा रहा, क्या अनुभव हुए इस दौरान? आपने अलग-अलग जगह की विजिट की होगी, क्या एक्सपीरियंस हुए और क्या महसूस किया और किस तरह ये पूरा साल दो साल का जो प्रोसेस है वो यहाँ तक पहुंचा है कॉपीराइट तक?
एक्चुअली ये जो वर्चुअल टूर वाली पूरी प्रोसेस है बहुत बहुत एक्साइटेड रही है, बहुत हर्डल्स भी आए हैं, बट हमने और मैम के सपोर्ट की वजह से हमने पूरा ये पार किया है।
स्टार्टिंग में हमने मतलब जो प्लेस हमने विजिट किया था वो बहुत ही ब्यूटीफुल, जो महाराजा सयाजीराव ने डेवलप किया था उस टाइम पे, वो बहुत ही अच्छा और स्टिल अभी भी बहुत सुंदर है। और इसका मतलब जैसे कि हमने पूरा वर्चुअल टूर हमने डेवलप किया, हमने पूरा चीज़ फील किया कि वो महाराजा ने मतलब किस पर्पस से बनाया था वो चीज़। जैसे महारानी चिमनाबाई न्याय मंदिर है जो अभी अभी इतना इतना मतलब है नहीं, बट उस टाइम पे वहाँ पे लोग प्रोफेसर, वहाँ पे लेक्चर्स भी हुआ करते थे। तो मतलब वो पर्पस से उन्होंने पूरा एजुकेशन हब, और जैसे कि हमने पूरा रिसर्च किया है, डिटेल्स कलेक्ट किया है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें पता चला है कि जो महाराजा सयाजीराव है वो बहुत एजुकेशन को आगे बढ़ाना चाहते थे। तो उन्होंने मतलब बहुत मतलब पहले तो सेंट्रल सिटी में ही उन्होंने स्टार्ट किया प्रोजेक्ट्स डेवलप, मतलब बिल्डिंग्स डेवलप करने में। तो महारानी न्याय मंदिर है, महारानी चिमनाबाई न्याय मंदिर। सेकंड उन्होंने स्त्री अध्यापन पाठशाला स्टार्ट किया था, वो ओनली फॉर वुमेन्स के लिए था ताकि वुमेन्स आगे बढ़ सके। सेकंड उन्होंने स्टार्ट किया था महारानी चिमनाबाई कन्या विद्यालय। वो कन्या विद्यालय वो मतलब उस जमाने में लड़कियों को एजुकेशन फ्री में प्रोवाइड किया जाता था और उनके साथ साथ वहाँ पे छात्रालय भी अवेलेबल थे ताकि जो भी दूर से पढ़ाई करने के लिए आए उनको प्रॉपर रहने के लिए प्रॉपर फैसिलिटी प्रोवाइड किया जाए। और स्त्रियों को आगे एजुकेशन में और बहुत सारे चीज़ों में, जैसे कि उन्होंने स्त्री अध्यापन उद्योगालय भी स्टार्ट किया था ताकि वो स्त्रियों को मतलब आगे बढ़ने के लिए, वो आगे कुछ मतलब घर के काम तो ठीक है बट वो खुद के लिए आगे कुछ बढ़ सके, उसके रिगार्डिंग भी उसने उन्होंने बहुत ढूंढा था, मतलब सोचा था।
महिला सशक्तिकरण और शिक्षा को बढ़ावा देने की बातें आज इस जमाने में हम करते हैं, लेकिन महाराजा को तो दीर्घदृष्टा कहा जाता था। उन्होंने सालों बाद की चीजों को सोचकर, पैमानों को सोचकर, उस वक्त की स्थिति को सोचकर, उस वक्त महिलाओं के लिए स्कूल, कॉलेज और कहीं ना कहीं उन्हें रोजगार मिले, ऐसा उन्हें आत्मनिर्भर करने के लिए अलग-अलग संस्थान बनाए थे और उनको एक पहचान दी गई है। तो मेरे लिए और वडोदरा शहर के लिए ये बहुत खुशी की बात है। ये जो पूरा प्रोसेस आपके लिए रहा, जब ये कॉपीराइटेड भी हो गया, तो अब क्या फील फीलिंग्स आ रही है?
अभी बहुत ही अच्छा फील हो रहा है और स्पेशली कि ये मतलब प्रॉपर बड़ौदा का चीज़ है जो हमारे पास इतने टाइम से था, बट लोगों को इतना आइडिया नहीं था कि वो चीज़ हमारे साथ है और हमारे मतलब महाराजा ने इतना अच्छा डेवलप किया था और स्टिल अभी वो है, स्कूल्स भी वो अवेलेबल है, वो छात्रालय भी स्टिल अवेलेबल है, तो हम वो ज़्यादा फोकस कर सके ताकि लोगों को पता चल सके कि बड़ौदा में भी कुछ अच्छा चीज़ बना है महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ ने।
ये वर्चुअल टूर जो आपने तैयार किया, उसमें क्या-क्या डिफिकल्टीज फिर फेस करनी पड़ी?
डिफ़िकल्टीज तो मतलब जैसे कि हमने पूरा हिस्ट्री कलेक्ट करना था वो ज़्यादा डिफ़िकल्टी था क्योंकि इतने सारे लिटरेचर मतलब इतना ज़्यादा अवेलेबल नहीं था। हमें बहुत सारे रिसोर्सेज कलेक्ट करने पड़े, लाइब्रेरीज चेक जाना पड़ा, पूरा इंफॉर्मेशन हमें गैदर करना पड़ा। उसके बाद हमने पूरा मर्ज करके पूरा प्रोसेस किया, तो वो थोड़ा डिफ़िकल्टी रहा हमारे।
फिर सबसे परमिशन भी हमको लेनी थी, मतलब सारी बिल्डिंग्स में जो भी लोग हैं तो उन लोगों की हमें जैसे परमिशन, हाँ, तो जितने भी जो भी बिल्डिंग्स का हमने ये वर्चुअल टूर डेवलप किया तो उन सभी जगह से हमको पहले परमिशन भी हमको लेनी थी।
हमने लिए हाँ।
फिर रजिस्ट्रार सर की भी हमने एमएस यूनिवर्सिटी के जो हमारे रजिस्ट्रार सर हैं उनकी भी हमको परमिशन लेनी थी कि हम इस जगह इस तरह से हम डेवलप करना चाहते हैं। फिर वहां से भी हमको बहुत यूनिवर्सिटी से भी बहुत सपोर्ट मिला, वाइस चांसलर सर से भी बहुत सपोर्ट मिला और इतने अच्छे से हमारा ये काम हुआ और बहुत ही अच्छे तरीके से एक वर्चुअल टूर हमारा डेवलप होकर के आया। और उसमें जो सबसे सौभाग्य की बात यह है कि वन फिफ्टी एट्थ बर्थडे था 2021 में, उसी दिन हम लोगों ने ये वर्चुअल टूर हमारी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे हमने इसको लॉन्च किया था। तो ये सबसे अच्छा हमारा जिसको बोलेंगे कि हमें we are feeling very proud of it. Specially एक बात ये भी बताना चाहूंगी कि department of family and community resource management में ट्रैवल एंड टूरिज्म का हम एक सब्जेक्ट भी पढ़ाते हैं, तो इसी के अंतर्गत हम लोगों ने ये पूरा वर्चुअल टूर डेवलप किया था और आज जिसका हमको कॉपीराइट मिला था। ये कॉपीराइट हम लोगों ने एक साल पहले ही अप्लाई किया था, बट उसका सर्टिफिकेट अब जाकर के मिला है। तो आज बहुत ही हम लोग बहुत खुशी और बहुत प्राउड फील कर रहे हैं कि हमारे डिपार्टमेंट को ये कॉपीराइट मिला है।
तो वडोदरा शहर की जो असली पहचान है, कुछ ऐसी जगहों को इस वर्चुअल टूर में शामिल किया गया है। एमएस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर है। मुझे लगता है एज अ बरोडियन और देश विदेश में बसने वाले वडोदरा के लोगों को और वडोदरा के बाहर के लोगों को ये जरूर देखना चाहिए कि क्यों आज भी महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ के नाम से ही वडोदरा जाना जाता है, क्योंकि उस तरीके से उन्होंने वो जो संस्थान डेवलप किए थे आज भी उसे गवर्नमेंट और राज परिवार रन कर रहा है, ताकि एजुकेशन के साथ साथ रोजगारी महिलाओं को मिलती रहे, बच्चों की पढ़ाई अच्छी तरह चलती रहे और उसी को वर्चुअल टूर में शामिल किया गया है। मुझे लगता है ये एमएस यूनिवर्सिटी के साथ साथ पूरे वडोदरा के लिए एक गर्व की बात है और thank you कहती हूँ मैं आप दोनों को।
नमस्कार।
और वडोदरा की ऐसी ही उपलब्धियां आप तक वीएनएम के जरिए हमेशा ही पहुंचती रहती है। हम यहाँ वही बातें और वही मुद्दे चर्चा में लेते हैं जो सीधे सीधे कहीं ना कहीं आपसे जुड़े हुए हैं, आपको अफेक्ट करते हैं। वीएनएम को आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, अगर अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, क्योंकि वडोदरा के साथ साथ देश दुनिया की खबरें हम रोजाना आपके लिए लेकर आते हैं। आप फेसबुक पर देख रहे हैं, शेयर जरूर कीजिए। वडोदरा की ये बातें देश विदेश तक पहुंचना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप हमें OTT platforms DailyHunt, Vodafone TV, JIO TV और JIO TV fibre 498 number के चैनल पर वीएनएम को चौबीसों घंटे जियो फाइबर पर देखा जा सकता है। देखते रहिए वीएनएम, जुड़े रहिए वीएनएम के साथ। नमस्कार।
कौशल्या दशरथ के नंदन, राम ललाट पे शोभित चंदन, रघुपति की जय बोले लक्ष्मण, राम सिया का हो अभिनंदन।
इस वक्त देश भर में राममय माहौल देखने को मिल रहा है। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर हर कोई बहुत ज्यादा उत्साहित है। सारे श्रद्धालुओं ने अपनी अपनी तरफ से एक कोशिशें करी हैं कि वो राम जी के पास में अपना कुछ पहुंचा पाए, कुछ प्रसाद पहुंचा पाए, कहीं से अगरबत्ती जा रही है, कोई रामायण लिख रहा है, इस तरह से अलग-अलग कोशिशें की जा रही हैं श्री राम की भक्ति करने के लिए। ऐसे ही भक्त से आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं। इस भक्त का नाम है राजू भाई रबारी और उन्होंने क्या किया है वो भी हम आपको बताते हैं। उन्होंने कितने सालों से कितनी सारी किताबें भर दी हैं श्री राम के नाम से। जब भी उन्हें समय मिलता है वो श्री राम का जप करते हैं, श्री राम का नाम लिखते हैं। कितनी किताबें भरी हैं और कितनी जो है रिफिल उन्होंने खाली कर दी है श्री राम के नाम से, वो खुद जानते हैं उनके मुंह से। चलिए,
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
सबसे पहले आपका स्वागत करती हूँ हमारे साथ में जुड़ने के लिए और आपका वक्त देने के लिए। अ, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये रहेगा कि आपने इतनी सारी किताबें श्री राम के नाम से भर दी हैं, तो आपने कब से शुरू किया है ये?
मैंने 2001 की साल से अटल बिहारी वाजपेयी जब भी वह अपने भारत देश के प्रधानमंत्री थे, तभी से राम लल्ला का नाम का ये सुमिरन मैंने स्टार्ट किया था। और मैंने तभी जैसे एक बार राम निकले से राम की प्रायोरिटी और सोर्सेस आते हैं, वैसे लिखते गया लिखते गया, तभी मेरे को आभास होने लगा। मैंने ये सोचा कि मेरे को ये राम का नाम तो सुमिरन कर रहा हूँ, आपका मंदिर कब बनेगा? तभी तो कोई ऐसा आसरा ही नहीं था कि 2001 में इनका इतनी भव्यता का मंदिर बन जाए अयोध्या में। तो लिखते गया लिखते गया और आज मैंने कम से कम 2000 और 25 में बुक है, एक बुक में 20,000 टाइम है, कहीं कहीं मेरे पास जो बुक्स है वो 71,000 टाइम्स पढ़ी है। यानी कम से कम मेरा दिल तो कह रहा है ये मोर देन 2-3 करोड़ थ्री फोर करोड़ टाइम मैंने लिख लिया है, four crore times, more than four crore times. और मैंने सवा करोड़ करोड़ का कम संकल्प लिया था, पर आज इतना सारा देखने के बाद मुझे आनंद हो रहा है कि मेरे राम जी 22 तारीख को अयोध्या में विराज रहे हैं और मुझे खुशी है। तभी मैंने ये संकल्प पहले रखा था कि मैं वो जितनी भी बुक्स लिखूंगा मैं आपके यहाँ अयोध्या में खुद आपके चरणों में आके आहुति दे दूंगा, लेकिन अभी प्रोटोकॉल की वजह से मैं यहाँ ये बुक्स और ये सब मेरी जो इतने सालों की कमाई है, राम नाम का सुमिरन, वो मैं नहीं रख सकता, क्योंकि वहाँ इतने सारे महानुभाव आने वाले मेरे छोटे से भक्त का आपको क्या कहूँ, मुझे तो वहाँ अंदर जाने का ये भी नहीं मिलेगा, जाने भी कोई नहीं देगा। तो मैंने ये सोचा है कि मैं मैं जब भी जाऊँ 2025 या 2026 या कभी भी जाऊँ, तो मैं मेरे हाथों से ये मेरी जितनी भी बुक्स लिखी हुई है, जितने करोड़ टाइम हुआ है, वो उनके चरणों में आहुति दे दूंगा। यानी मैं समझूंगा कि मैंने राम नाम का सुमिरन से मेरा जीवन धन हो गया।
कोई खास वजह इस संकल्प की, कोई मन्नत ली थी आपने या किसी वजह से इसे शुरू करा था?
हाँ, मन्नत सभी के मंदिर बन रहे हैं तो आपका क्यों ना बने। आधे हाफ एंड हाफ ये कांग्रेस के सीट्स आते थे, कोई कहता था कि राम लल्ला नहीं, वहाँ बाबरी मस्जिद है। तो ये बाबरी मस्जिद जब से टूटी और उसके बाद ये मुझे लगने लगा और मुझे आभास होने लगा कि ये राम नाम का सुमिरन मैं जो कर रहा हूँ उससे मुझे ज़रूर उनको ऊर्जा मिलेगी और जो भी वो, वो अपर हायर लेवल्स में जो बैठे हुए हैं उनको ज़रूर मेरे राम जी, नरेंद्र मोदी जी से लेके योगी आदित्यनाथ, अपने, अपने अमित शाह जी और ये बहुत सारे ऐसे भक्त हैं, तो कि इनको दिल में राम उतरे और मेरे राम जी के प्रति ये मेरी भावना थी कि ये, ये जो ये मेरे संकल्प से इनको शक्ति मिली है। और आज मैं ये देख रहा है कि 2024 में 22 जनवरी को जो उनका प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, उसके बारे में मुझे बहुत बहुत ज़्यादा खुशी है कि मेरे संकल्प की ये जो दिया ज्योति जो छोटी-छोटी मैंने जला के रोज़ रखी है, तो वो 101% उसको आज मेरे रामलला अयोध्या में विराज है, यही मेरी सबसे ज़्यादा खुशी है।
जैसा कि राजू भाई ने बताया कि उन्होंने 2001 से ये सुमिरन लिखना शुरू करा था। आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे कि इतनी सारी जो किताबें हैं ये सारी इन्होंने श्री राम के नाम से भर दी है। इस किताब को जैसे ही किसी भी किताब पर हाथ रख के मैं खोलूं तो आपको दिखाई देगा कि सारी किताबें, हर एक पन्ना, हर एक लाइन श्री राम के नाम से भरी हुई है। आपने भक्त बहुत देखे होंगे, लेकिन इतना बड़ा भक्त आपने शायद ही देखा होगा।
श्री राम के अयोध्या मंदिर के जो चर्चे शुरू हुए, ये जो फैसला आया, इसके बाद से श्री राम के जितने भी भक्त हैं, कितनी बड़ी भक्ति करते हैं, कितने बड़े श्रद्धालु हैं, वो सब धीरे-धीरे करके आ, आप तक बात पहुंच रही होगी कि कितने भक्त मौजूद हैं हिंदुस्तान में। और इसी वजह से जो है अयोध्या मंदिर हर किसी के लिए सिर्फ एक मंदिर नहीं, एक बहुत बड़ी भावना है। ये राजू भाई की 225वीं किताब है जिसमें वो राम नाम का सुमिरन अभी लिख रहे हैं और सारी किताबों में उन्होंने श्री राम के नाम से उन्होंने सारी किताबें भर दी हैं। आपने ये लिखना शुरू करा, लेकिन कब तक आपने ये संकल्प रखा था कि मंदिर बन जाए उसके बाद में आप इसे लिखना बंद कर देंगे, या कब तक आप, आपने संकल्प रखा था?
मैंने ये संकल्प रखा था कि मैं खुद अयोध्या जाके आपके चरणों में ये सब बुकों की मेरी जो इतने सालों की मेहनत जो है, मेरे राम नाम का सुमिरन है, उनके चरणों में आहुति दे दूँ। लेकिन अभी मैं वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ प्रोटोकॉल और इतने बड़े बड़े महानुभाव आने रही है, छोटे से भक्त का जो प्रसाद जो है वो मेरे घर पे ही रहने दूंगा। और दूसरी बात है, 2024 या 2025 में मैं वहाँ जाऊँगा तो मैं अपने हाथों से राम जी के चरणों में रखूँगा।
अच्छा, तब तक आप इसे लिखना जारी रखेंगे?
ठीक, हाँ, लिखना जारी रखूँगा, या इधर दो ही दो हज़ार पच्चीस में जाऊँगा या छब्बीस में जाऊँगा, जब जब भी जब जाऊँगा, जो रोज़ की मेरी एवरेज स्पीड जो है वो अभी ज़्यादा हो गई है, कनेक्टिविटी ज़्यादा होने के साथ four five thousand in one one two one और टू आवर्स पूरे ट्वेंटी फोर आवर्स में। तो अभी मेरी ये स्पीड है। पहले मेरी जो पहले पहले जो स्पीड थी वो ग्यारह हज़ार टाइम पर डे था। कभी मुझे दुख की ये भावना होती थी या मेरे कोई मेरे साथ कुछ गलत हुआ या मेरे हाथ कुछ ज़्यादा खुशी हो गई तो भी मैं राम नाम का सुमिरन आज तक मैंने छोड़ा नहीं है।
अच्छा।
हाँ,
आप दिन में कोई समय निर्धारित करते थे कि तो मुझे सुमिरन करना है, इस तरह से कोई आप टाइम डिसाइड करके रखते हैं? एक दिन में कित-, कितने पेज भरते हैं, ऐसा कुछ आप सोच के रखते हैं?
अभी तो मेरे इक्कीस ट्वेंटी वन होते हैं, कभी कभी मेरे ग्यारह भी होते थे, कभी एक भी होता था। ऐसे ऐसे कामों के उलझों की वजह से मैं बीमार था तो मैं वो, वो, मुझे चार बार मेरे सुमिरन राम ने मुझे बचाया है। जैसे कि नाइन्टी सेवन नाइन्टी एट में मुझे आ, अपने अमरनाथ में ये हो गई थी, फायरिंग हो गई थी, तभी भी मैं वहाँ मौजूद था, तभी मुझे बचाया है। 2012 में बारह में मुझे गले पे ये धागा लगा था, चाइनीज़ थ्रेड, तभी भी मुझे बचाया था। 2017 में मुझे ये हो गया था अपेंडिक्स का ऑपरेशन, वहाँ ट्यूमर था, उस वह भी बचाया था। और 2020 में मुझे कोरोना हो गया था, तभी भी मैं मेरी बुक्स वहाँ मंगाई थी और मेरे सुमिरन सुमिरन इनका लिखता था। तो पूरा वार्ड जो था, ये बीस पच्चीस लोग, ये पच्चीस से पच्चीस लोग वहाँ पे इन्होंने ले लिए थे। मैं अकेले बचा था क्योंकि राम नाम का सुमिरन में वहाँ लगातार ज़्यादा से ज़्यादा कर रहा था, तभी मैं बच के आ गया।
अच्छा।
तो मेरी राम ने सुन ली थी, तभी 2020 में ही मेरी राम ने सुन ली थी, उसकी वजह से ही आज कंटिन्यूटी ऑफ राइटिंग मेरा ये मौजूद है।
अच्छा।
हाँ जी,
मैं देख पा रही हूँ यहाँ पर काफ़ी सारी रिफिल्स जो हैं खाली हो चुकी हैं, तो आपको एक अंदाज़ा होगा कि कितनी रिफिल्स कम से कम इतने सालों में खाली हो गई होंगी?
मुझे अंदाज़ा है दो ढाई हज़ार, more more than two thousand five hundred refills हो गई होगी, दो हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा।
हम्म। अच्छा।
तो एक रिफिल का कॉस्टिंग है फाइव रुपीज़ और बुक्स का कॉस्टिंग मैंने खुद परचेस की है तो टेन रुपीज़ है।
अच्छा।
तो ये सभी मेरे पास जो भी पैसे बचते थे, कुछ भी होता था, तो मैं इनकी सुमिरन की दस दस बुकें लेके आता था। ये जब भर जाती तो फिर दूसरी लेके आता, वैसा ही मैं सुमिरन करता
अच्छा। तो ज़्यादातर मुझे नज़र आ रहा है कि लाल रंग से ही आपने लगभग सारी किताबें भरे, सब लाल ही है, उसके अलावा कोई अच्छा कोई कोई वजह इसकी?
मैं सब लाल ही, हाँ रेड नहीं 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 नहीं, आप कोई भी बुक्स जब देख लोगे तो उसमें रेड से ही मेरा नाम, ये इनकी रेड से ही इनका नाम का प्रारंभ होता होगा।
जी।
हाँ, और सभी एक ही समान हैंडराइटिंग है।
वैसे तो आज की जनरेशन को कोई ज़रूरत नहीं पड़ रही है, क्योंकि अभी जो पूरा माहौल है राम के नाम से बहुत चकाचौंध हो चुका है, बहुत राम नाम हर किसी के मुंह पर आपको दिख ही जाता है, राम का जब दिख जाता है। लेकिन आपके शब्द मतलब चंद शब्दों में आप अपनी खुशी जाहिर करें या कुछ कहना चाहें हमारे दर्शकों को आपकी खुशी अयोध्या मंदिर को लेकर, और कोई भी ऐसा मैसेज जो आप आज के युवाओं को देना चाहें तो।
मैं युवा वर्ग से यही कहना चाहता हूँ कि अपने माता पिता और अपने गुरुदेव जो बनाए हुए उनका सुमिरन करें सुबह शाम। अपने कहीं भी जाते समय अपने माता पिता और अपने भाइयों को या बड़े जितने बुजुर्ग हैं जय सिया राम कहिए, तो आपका काम अभी कोई अटक रहा है तो वो अटकेगा नहीं। और मैं ये कहना चाहता हूँ, यदि इनका नाम का अगर इतना सुमिरन होने से आज मेरे दिल में इतना खुशी हुई है कि 2024 22 जनवरी को दिन मेरे रामलला आ रहे तो मेरे दिल में तो पहले से ही थे, पर मैं मैं को तो हर एक इंसानों के दिल में होना ज़रूरी है। हिंसात्मक भावना उनकी ख़त्म हो जानी चाहिए। कोई कोई कुछ कहे, कोई कुछ कहे, उसके पे जाना नहीं है। एक पे ही अगर तुम्हारा concentrate power of focus on the mind अगर एक हो गया तो वही जगह पे आपका टारगेट और ये कंप्लीट हो सकता है। एम ऑफ द टारगेट तभी ख़त्म हो सकता है जब ही ये आपका फोकस और विजन उसके ऊपर लगा हो। यदि आप कोई किसी के साथ अगर रिलेशनशिप में हो और आप उसको कहेंगे कि मैं आपको एक कलाक या दो कलाक घंटे दे दे सकता हूँ, तो उससे रिलेशन मेंटेन नहीं होता। और सबसे बड़ी बात है, अगर उसको 24 आवर्स टू 24 आवर्स में 24 आवर्स पूरे उसको दो, तो ये रिलेशन भी और कनेक्टिविटी 101% हो सकती है। यही मेरा संदेश है। और सभी आज राम सुमिरन कर रहे हैं, तो मेरा भी जय सिया राम इनके सभी भक्तों के लिए। तो छोटा सा भक्त हूँ, ये मेरी मेरी प्रयास है कि मैं इतनी इतने इतने सारे राम मैंने बोल दिए हैं, मेरे राम राम, मेरे राम ने तो मेरे लिए सब कुछ दे दिया है मुझे। और राम मंदिर के लिए तो क्या कहूँ आपसे, मैंने जब संकल्प जो किया था पहले एक 2001 में एक बार, बार राम का नाम का सुमिरन किया था, आज मैं करोड़ों में आ गया हूँ। तो मुझे एक करोड़ों गुना ज़्यादा खुशी होगी कि मेरे राम का जो प्रॉपर प्लेस था, दिल में तो राम थे ही, पर उनके लिए आज इतने सब चक्रव्यूह ऐसा हो गया, तो सभी सभी पॉलिटिकल व्यूज़ और ये भक्तगण और सब के लिए आज ये मेरा राम लल्ले लल्ला ये इसमें विराजमान होंगे, उससे मेरे से ज़्यादा अगर किसी को खुशी हो तो मेरे पूरे भारतवर्ष को है। और मैं आपके अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानता हूँ कि मैं मेरी माता और, और मेरे पिता और मेरी अच्छी पत्नी के साथ मैंने सब ने मेरे घर वाले सभी लोग ने मुझे सहयोग दिया। अगर कोई सहयोग अगर मुझे न देता तो मैं इतने मुकाम पे नहीं पहुंच सकता। और ये अगर मुझे सबने प्यार बहुत ज़्यादा दे दिया है, इसकी वजह से मुझे ये आज मैं ये मुकाम पे पहुंच गया हूँ। मेरे मेरे मेरी छोटी सी एक दुकान भी है, तो वहाँ मैं सुबह सुबह बैठता था, तब कस्टमर्स लोग आते थे, बोले कि, कि कहाँ घूम जाते हो, कई दो चार बार आवाज़ लगाते थे, बोलते कि राजू भाई तुम सुनते भी नहीं। मैंने बोला कि मुझे सुनाई भी नहीं देता क्योंकि मैं इनके कनेक्टिविटी में हूँ। तो कहे ऐसा करो मंदिर में जाके बैठ जाओ। भाई मैं को मंदिर में तो मैं जाता ही हूँ, पर यहाँ धंधा भी करते करते धंधा भी करते करते इनका सुमिरन करता हूँ। इससे मेरे से ज़्यादा अगर पूरे भक्तगण मेरे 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 साथ तो बहुत सारे भक्तगण हो गए थे, पर अब मेरे को अभी मेरे राम जी ने ये कहा है कि बेटा तू जब भी आएगा तभी तू अपने हाथों से आहुति, ये सब बुकों की आहुति तू दे देना, तो अभी तो जाना वहाँ पॉसिबल नहीं है, तो फिर मैं कंटिन्यू लिखते रहूँगा इतने सालों तक का, और ज़्यादा भी आगे साल में जब जाऊँ, मेरे बच्चों ने मैंने मेरे मैंने कहा था, मेरे बच्चों ने कहा कि पापा आपको 2024 अदरवाइज 2025 में आपको ज़रूर अयोध्या ले जाएंगे, अभी आप जीत मत पकड़ो। मैंने बोला बस तुम्हारी बात सही है, हुक्म जो राम जी का मिला है तुम्हारे मुंह से, तो मैं यही समझूंगा कि मैं इतने साल मेहनत किया और आगे साथ मेहनत करूंगा। और पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा वहाँ रिकॉर्ड्स है। मेरा रिकॉर्ड तो बहुत छोटा है, मेरा रिकॉर्ड तो 2001 से लेके यहाँ तक है, बहुत छोटा रिकॉर्ड है। आज मैं सुन रहा हूँ किसी ने अगरबत्ती भेजी, किसी ने साड़ी भेजी है, किसी ने नगारा भेजा है, किसी ने वहाँ दिया भेजा है, किसी ने घी भेजा है। तो सबसे ज़्यादा गुजरात ने हमारे बड़ोड़ा से सबसे ज़्यादा है, और मैं भी बड़ौदा का रहने वाला हूँ, और मेरे जैसे तो हज़ारों लाखों करोड़ों भक्त होंगे। तो इन्होंने कुछ न कुछ आहुति तो दी है, मेरे अकेले की आहुति से नहीं हुआ ये ये पॉसिबल। आज मुझे बहुत खुशी है कि मेरा राम लल्ला वहाँ विराजमान है, हो गए। और बाईस जनवरी के दिन मैं पूरा दिन करेलीबाग जलाराम मंदिर में जाऊंगा और वहाँ पे जाके इनके नाम का सुमिरन मुझे, मैं दो हज़ार छन्नू से नाइन्टी सिक्स से जलाराम मंदिर रामधुन में जाता हूँ। वो बाईस तारीख को हम वहाँ बुलाया है, तो बाईस तारीख को वहाँ जाके हम राम नाम का सुमिरन और वहाँ भजन करेंगे।
अयोध्या मंदिर में देश भर से कई भक्तों द्वारा कोई ना कोई चीजें पहुंचाई जा रही हैं, प्रसाद पहुंचाए जा रहे हैं और आपको बहुत सारी कहानियां सुनने मिल रही होंगी अलग-अलग भक्तों की कि, कि किस तरह से किसी ने मन्नत रखी है, किसी ने दाढ़ी ना कटवाने की मन्नत रखी, किसी ने मिठाई ना खाने की मन्नत रखी और इसी तरह अलग-अलग जो है तरह से उन्होंने एक दुआएं करी हैं कि ये मंदिर का निर्माण हो और आज वो सफल हो रहा है। इसी के चलते देश भर में लोग बहुत खुश हैं। आज उनमें से ही एक भक्त की कहानी हमने आप तक पहुंचाई है। उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
अंजनी पुत्र पड़े चरण में, राम सिया जपते तन मन में, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया।
एक तरफ जहां देश भर में श्री राम का नाम हर किसी की जुबान पर है, राम मंदिर को लेकर हर कोई बहुत उत्साहित है और अयोध्या मंदिर निर्माण का बेसब्री से इंतजार कर रहा है। वहीं वडोदरा में एक ऐसा मंदिर है जो कि रामद्वारा मंदिर के नाम से जाना जाता है और यहाँ पर श्री राम की मूर्ति की नहीं बल्कि रामायण और गुरुवाणी की पूजा की जाती है। तो यहाँ पर, अ, यहाँ के महंत के साथ में हम जुड़ेंगे और उनसे बात करेंगे इस मंदिर के बारे में और डिटेल में कि कब इस मंदिर की स्थापना हुई और क्या खास वजह है जो यहाँ पर रामायण और गुरुवाणी की जो है पूजा की जाती है।
ये मंदिर की स्थापना आज से करीबन 250 वर्ष पहले स्वामी हमारे गुरु थे, स्वामी दुलय राम जी महाराज, उनके द्वारा स्थापित हुई और वो मूल राजस्थान से यहाँ आए थे और ये हरणी तालाब जो है वहाँ आके बैठे थे। तो नरसिंह जी की पोल में एक परिक परिवार था जो हनुमान जी के दर्शन करने जाता था और वहाँ तालाब के किनारे पर वो गुरुदेव आके बैठे तो उनसे मुलाकात हुई और फिर दूसरे दिन उन्होंने एक बहुत ही सुंदर दुशाला उनको अर्पण किया परिक परिवार ने। और तीसरे दिन जब वो गए तो वो दुशाला किसी भिखारी ने ओढ़ रखा था, तो उस भिखारी से पूछा भी तुम्हें किसने दिया, तो बोले वो संत ने मुझे दे दिया। तो परिक परिवार को ऐसा लगा कि ये इतना कोई त्यागी महापुरुष कोई संत ही हो सकता है। उनको प्रार्थना करी तो जहाँ पर ये रामद्वारा स्थापित है, ये उस समय में उस परिक परिवार का एक खेत हुआ करता था। और वो परिक परिवार उनको कहा आप हमारे घर चलो नरसिंह जी के पोल में, तो बोले नहीं हम बस्ती में नहीं जाएंगे। तो बोले हमारे खेत पे यहाँ विराजमान हो जाओ, तो यहाँ उनको विराजमान कर दिया। फिर वो पूरा परिक परिवार उनका भक्त बन गया और उन पर परिक परिवार ने ये जगह मंदिर बनाने के लिए अर्पण की और वो यहाँ 7 वर्ष तक रहे। उसके बाद में वो यहाँ से मंदिर अपने एक शिष्य को यहाँ छोड़ के और वो चले गए, यहाँ से इंदौर चले गए। इंदौर में मंदिर की स्थापना हुई, फिर भोपाल के अंदर उनके सीहोर में मंदिर की स्थापना हुई। ऐसे करके उन्होंने 32 रामद्वारे की स्थापना करी। हमारे यहाँ निर्गुण राम की उपासना करते, शब्द ब्रह्म राम की उपासना करते हैं और उसमें ये गुरुवाणी जो है, जो करीबन 275 वर्ष पहले की गुरु जी के हाथ से लिखी हुई वाणी है और उसमें रामायण भी है और गुरुवाणी भी है, उसका ही पूजन अर्चन हमारे यहाँ किया जाता है। शब्द ब्रह्म के रूप में राम की उपासना की जाती है। आतताइयों के द्वारा जब मंदिरों को तोड़ा जा रहा था, जो कि अयोध्या में यही मंदिरों को तोड़ दिया गया आतताइयों के द्वारा, तब जन भावनाओं में ऐसा हो रहा था कि भगवान अपनी रक्षा नहीं कर सकता, वो तो हमारी रक्षा कैसे करेंगे, और लोग जो हैं नास्तिक हो रहे थे। तब गुरुजी ने यह कहा कि मूर्ति को तो तोड़ा जा सकता है, लेकिन परमात्मा को नहीं तोड़ा जा सकता, शब्द को नहीं तोड़ा जा सकता। इसलिए शब्द ब्रह्म के रूप में राम नाम की उपासना उन गुरुजी ने हम सबको बताई और कहा भाई मूर्ति टूट सकती है लेकिन परमात्मा नहीं टूट सकता, और मूर्ति तुम्हारे साथ हमेशा नहीं रहेगी, लेकिन शब्द ब्रह्म के रूप में, राम शब्द के रूप में परमात्मा तुम्हारे साथ रहेगा। इसलिए राम शब्द की उपासना करने की उन्होंने भक्तों को प्रेरणा प्रदान की। ये मेन गुरुजी दुल्हे रामचरण जी महाराज और उनके ये शिष्य थे दुल्हे राम जी महाराज। वो तो गुरुजी तो वहीं एक ही जगह रहे और उनके शिष्य दुल्हे राम जी महाराज को यहाँ गुजरात क्षेत्र में भेजा गया। तो उन्होंने आकर के और गुजरात क्षेत्र में ये अनेक रामद्वारे मंदिर की स्थापना करी, जिसमें अपने बड़ौदा में प्रमुख पहला स्थान ये है। उसके बाद में पादरा, सूरत, अहमदाबाद, धोलका, साणत और दूसरे अन्य रामद्वारे स्थापित किए। फिर वो एमपी में चले गए, सात वर्ष यहाँ रहे गुजरात में, फिर मध्य प्रदेश चले गए और जहाँ गए मंदिर स्थापना के बाद दोबारा वापस नहीं आए। बस ऐसा उन्होंने वो तो थे भाई, मोह कुछ भी नहीं, स्थापना कर दी, उस मंदिर से भी मोह नहीं। अब जिनका वस्त्र से ही मोह नहीं रहा, जिनको दुसाला उड़ाया गया, वही उन्होंने किसी गरीब को दे दिया, तो जिनका वस्त्र में मोह नहीं है तो ये इन, इनमें कैसे मोह हो सकता है। तो वो स्थापना करके भक्तों भक्तों को नाम जप की प्रेरणा दे करके वो चले गए, फिर राजस्थान चले गए वापस। ये वो ग्रंथ है जिसको गुरुवाणी कहते हैं हम लोग, और उन गुरु जी के वाणी के शब्द हैं जो आप देखेंगे कि कितने सुंदर ढंग से उस समय लिखा गया है। और इसमें सवा छत्तीस हजार मंत्र हैं, सवा छत्तीस हजार उनके शब्द हैं। उसके बाद में पीछे रामायण भी इसके अंदर है, गुरुवाणी भी इसके अंदर है। और ये गुरुवाणी को हम इसलिए पूजा करते हैं कि गुरुवाणी गुरु का ही स्वरूप होता है, इसलिए इसका पूजन किया जाता है। रामायण जो है वो राम का ही स्वरूप होता है, इसलिए रामायण और ग्रंथ की पूजा होती है हमारे यहाँ। रामायण से हमें प्रेरणा मिलती है कि भाई भाई में प्रेम कैसा होना चाहिए, राम और लक्ष्मण का, पति पत्नी का संबंध कैसा होना चाहिए, राम और सीता का, पिता पुत्र का संबंध कैसा होना चाहिए, राम और दशरथ का, माँ के प्रति क्या कर्तव्य होता है। इसके साथ में रामायण से हमें प्रेरणा मिलती है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी जन्मभूमि के प्रति विशेष लगाव होना चाहिए। राम जी जब लंका जीत चुके तब लक्ष्मण ने कहा कि अपन दो चार दिन और रुक जाते हैं यहाँ पर। तो राम जी ने कहा भले ये सोने की लंका है लेकिन मेरा मन यहाँ नहीं लगता है। भले ही जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, जन्मभूमि जो है वो स्वर्ग से भी विशेष होती है, इसलिए मेरी अयोध्या मुझे पहुँचना है। तो ये जीवन जीने के लिए क्या-क्या कर्तव्य हैं ये रामायण के द्वारा हमें सिखाए जाते हैं। और गुरुवाणी जो है वो हमें प्रेरणा देती है कि हम अपने अच्छा जीवन जिएं, पवित्र जीवन जिएं, इसलिए गुरुवाणी और रामायण की पूजा की जाती है।
तो आज हमने आपको बताई रामद्वारा मंदिर की कहानी, यहाँ के महंत राम प्रसाद जी के सा-, अ, ज़ुबानी। अगर आप पहले भी इस मंदिर में आ चुके हैं और आपको कुछ नया जानने मिला है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिएगा और जुड़े रहिए VNM TV के साथ।